जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel पर पहला शॉर्ट वीडियो कैसे अपलोड करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने एंड्रॉयड मोबाइल में यूट्यूब के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे आप उसको ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस नज़र आएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे प्लस का आइकन दिख जाएगा, इस प्लस वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन फीचर्स नज़र आएंगे। यहाँ पर क्रिएट ए शॉर्ट और दूसरा है आपका अपलोड वीडियो और यहाँ पर तीसरा है गो लाइव। तो हम आपको शॉर्ट वीडियो अपलोड करने के बारे में बता रहे हैं। तो यहाँ पर आपको क्रिएट ए शॉर्ट इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने अलाउ एक्सेस का बटन आएगा, इसको ओके कर देना है। फिर यहाँ पर भी इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपके सामने यूट्यूब एप्लीकेशन का कैमरा ओपन हो जाएगा। अगर आप इससे लाइव वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप इससे रिकॉर्ड कर सकते हैं, अन्यथा आप इस गैलरी वाले बटन पर क्लिक करके अपनी गैलरी से वीडियो को चूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये पंद्रह नंबर लिखा हुआ दिख रहा होगा, इसका मतलब है कि आप पंद्रह सेकंड का वीडियो अपलोड कर सकते हैं। यदि आप साठ सेकंड का वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो आपको इसको पंद्रह वाले बटन पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करते ही आपका ये साठ नंबर में बदल जाएगा। इसका मतलब है कि अब यहाँ पर आप साठ सेकंड का वीडियो अपलोड कर सकते हैं। तो हम अपनी गैलरी से वीडियो को अपलोड करने वाले हैं, तो हम यहाँ पर गैलरी वाले बटन पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद अलाउ एक्सेस पर क्लिक कीजिए, अलाउ पर क्लिक कीजिए। इस तरीके से आपके गैलरी की जितनी भी वीडियो होगी यहाँ पर शो हो जाएगी। आप जो भी वीडियो यहाँ पर अपलोड करना चाहते हैं, जो आपने वीडियो बनाई है, उसको यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। अपनी वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद इस तरीके से आपको प्रीव्यू देगा, तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे कुछ फीचर्स देगा। यहाँ पर आप साउंड ऐड कर सकते हैं, कोई म्यूजिक ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर टेक्स्ट लिख सकते हैं और यहाँ पर टाइमलाइन को चेंज कर सकते हैं। इन चारों फीचर्स के बारे में आपको बारी बारी से बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिए, इस वीडियो में कोई भी म्यूज़िक नहीं है, तो मैं यहाँ पर साउंड पर क्लिक करके कोई म्यूज़िक यहाँ पर ले लेता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर यूट्यूब आपको बहुत सारे म्यूज़िक दे देता है। आप यहाँ पर ऊपर सर्च वाले बटन में कोई भी म्यूज़िक, कोई भी गाना यहाँ पर सर्च कर सकते हैं और उस म्यूज़िक को इसमें लगा लगा सकते हैं। आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो आप गाना या म्यूज़िक लगाएंगे वो केवल पंद्रह सेकंड तक ही होगा। पंद्रह सेकंड से ऊपर का सॉन्ग यहाँ पर आप लगा नहीं सकते। नेक्स्ट ये नीला बटन जो है इस पर क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपका म्यूज़िक यहाँ पर सेट हो गया है। अगर आप कुछ यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो आप वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ, कुछ लिख देता हूँ।
क्यूट बेबी। तो और यहाँ से आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं जो आप लिख रहे हैं। देखिए ग्रीन कलर हो जाएगा, येलो हो जाएगा, ऑरेंज, रेड, किसी भी तरीके का कलर यहाँ पर आप बदल सकते हैं। और आप इसको अगर बैकग्राउंड देना चाहते हैं तो आप इस तरीके से दे सकते हैं, ये देखिए यहाँ से। और आप इसको साइज़ बड़ा या छोटा कर सकते हैं ऐसे। ये जो आपके बराबर में ये बॉल है इसको आप ऊपर नीचे करके इसको बड़ा या छोटा कर सकते हैं। तो अपने हिसाब से आप इसको यहाँ पर सेट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप यहाँ पर फ़िल्टर ऐड करना चाहते हैं तो फ़िल्टर पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप कोई भी फ़िल्टर सेलेक्ट कर लीजिए। इसका कलर बदलना है, किस तरीके का इसका कलर मैनेज करना है वो यहाँ से आप देख सकते हैं। बहुत बहुत सारे यूट्यूब ने यहाँ पर फ़िल्टर दे रखे हैं, आप कोई से भी फ़िल्टर को सिलेक्ट कर सकते हैं या बिना फ़िल्टर के आप नॉर्मल भी रहने दे सकते हैं। ये सब चीज़ यहाँ पर करने के बाद अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ डिटेल्स फिलअप करने के लिए कहेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर टाइटल है, यहाँ पर आपको टाइटल फिलअप कर देना है कि आपकी वीडियो किस टॉपिक पर आधारित है। उसके बाद आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं विजिबिलिटी, तो आपको विजिबिलिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपको पब्लिक के बजाय अनलिस्टेड पर क्लिक करना है। देता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद मैं आपको अपलोड शॉर्ट पर क्लिक कर देना है। आपकी वीडियो अपलोड हो रही है। तो चलिए अब हम अपनी दूसरी एप्लीकेशन में आ जाते हैं जिसका नाम है वाई टी स्टूडियो। इसको भी आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और इसको ओपन कर लेना है। तो वाई टी स्टूडियो ओपन करने के बाद आपके सामने आपका चैनल यहाँ पर दिख जाएगा और आपने जो भी वीडियो अपलोड की होगी वो यहाँ पर कंटेंट में आपको शो हो जाएगी। तो हमने अभी जो अपनी वीडियो अपलोड की थी वो ये है और इसको हमने अभी पब्लिक नहीं किया था, हमने अनलिस्टेड पर क्लिक किया था। तो इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर आ जाना है और ये जो पेंसिल वाला बटन है आपको इस पर टिक करना है। इस पर टिक करने के बाद आपके सामने इस वीडियो की डिटेल्स हो, हो जाएगी। तो यहाँ पर आप टाइटल को दोबारा चेंज कर सकते हैं, इसमें कुछ और ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं ऐड डिस्क्रिप्शन, आप डिस्क्रिप्शन में कुछ टैग डाल दीजिए, कुछ इसके बारे में इंफॉर्मेशन डाल दीजिए। यदि आप शॉर्ट वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो इसके लिए इतना कंपलसरी नहीं है, लेकिन आपको डाल देना चाहिए ताकि कोई वीडियो आपकी सर्च करे तो आप आपके डिस्क्रिप्शन के ज़रिए, आपके टाइटल के ज़रिए और आपके टैग के ज़रिए आपकी वीडियो सर्च में आ सके। अन्यथा यूट्यूब शॉर्ट वीडियो को यूट्यूब खुद ब खुद ब्राउजिंग फीचर में डालता रहता है और लोगों के सामने उनको दिखाता रहता है, उसी से आपका ट्रैफिक आता रहता है। लेकिन यदि कोई पर्टिकुलर टॉपिक को सर्च करता है यूट्यूब में और आपकी वीडियो उसी टॉपिक पर आधारित है तो आपकी वीडियो सर्च, सर्च के ज़रिए भी वहाँ पर शो हो जाएगी। इसलिए डालना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर मैं कुछ टैग डाल देता हूँ, जैसे कि शॉर्ट, फिर दूसरा टैग डाल देता हूँ यूट्यूब शॉर्ट्स। ऐसे ही आप पाँच सात टैग यहाँ पर डाल सकते हैं और इसको बैक कर दीजिए। आपने यहाँ पर शॉर्ट डाल दिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पेंडिंग दिखा रहा है ये, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको इसको पब्लिक वाले बटन पर क्लिक करना है। जब हमने वीडियो यूट्यूब एप्लीकेशन से अपलोड करने की कोशिश की थी तब हमने इसको पब्लिक नहीं किया था, तब हमने इसको अनलिस्टेड किया था। क्यों किया था? क्योंकि अपने प्रॉपर टैग डाल लेने चाहिए, प्रॉपर टाइटल लिख लेना चाहिए और डिस्क्रिप्शन प्रॉपर तरीके से लिख लेना चाहिए, तब हमें इसको पब्लिक करना चाहिए। अन्य उससे पहले हमें इसको पब्लिक नहीं करना चाहिए। तो जब भी आप वीडियो को यूट्यूब से अपलोड करेंगे तो वहाँ पर आपको ये वाला अनलिस्टेड करके ही अपलोड करनी है। फिर Y T Y T studio में आकर यहाँ से इसको अनलिस्टेड से हटा दीजिए और पब्लिक पर क्लिक कर दीजिए। फिर बैक बैक कर दीजिए। बैक करने के बाद अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे टैग, कैटेगरी, कमेंट्स इत्यादि, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप इसके कुछ टैग लिख सकते हैं। मान ली मान लीजिए आपकी कोई वीडियो किसी टॉपिक पर है तो आप उस टॉपिक का यहाँ पर टैग दे सकते हैं। जैसे कि हम हमने cute baby cute baby funny video ये टैग दे दिया और फिर कोमा दबा दिया। कोमा दबते ही आपका एक टैग तैयार होगा। तो जब भी कोई यूट्यूब पर cute baby funny video search करेगा तो आपके वीडियो को शो करने की संभावना वहाँ पर बढ़ जाती है। तो इसलिए टैग देना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर टैग हमने यहाँ पर दे दिया है। अब आप यहाँ पर देखिए कैटेगरी, किस कैटेगरी का आपका वीडियो है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो हमारा जो वीडियो है ये एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए मैंने यहाँ पर अपलोड किया है, जस्ट आपको दिखाने के लिए। तो मैं एंटरटेनमेंट पर क्लिक कर देता हूँ। आपका टॉपिक कुछ भी हो सकता है, आप कॉमेडी का वीडियो डाल सकते हैं, एजुकेशन का, फिल्म एंड एनिमेशन का, गेमिंग का भी डाल सकते हैं, how to style, music वगैरह कुछ भी आप कैटेगरी का वीडियो डालेंगे। इसमें सभी कैटेगरी यहाँ पर दी हुई है। तो आप जिस भी कैटेगरी का वीडियो अपलोड कर रहे हैं वो कैटेगरी आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे होल्ड एंड पेरेंट यानी कि कमेंट्स, यानी कि आपके वीडियो पर कोई कमेंट कर सकता है या नहीं, उसको आपको यहाँ पर अनेबल करना होगा। तो आप इसको हमेशा अलाउ ऑल कमेंट्स, यानी आपके वीडियो पर कोई भी कमेंट कर सकता है कुछ भी, तो आप इसको इस पर क्लिक कर दीजिए। ये सब चीज़ क्लिक करने के बाद बैक कर लीजिए, एक बार फिर से बैक कर लीजिए और सबसे ऊपर यहाँ आने के बाद सबसे ऊपर आपको दिख जाएगा सेव का बटन। यहाँ पर देखिए, इस सेव के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपकी पूरी डिटेल्स हो गई, आपका वीडियो भी यहाँ पर पब्लिक हो गया। बस इतना सा काम था। तो यूट्यूब पर पहला वीडियो अपलोड करने के बारे में मैंने आपको जानकारी दी है। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।